आक्रामक स्मृति ईरानी जी, शांति से सफलता के शिखर की ओर। 2024 के चुनाव में वे सफल होंगे या असफल? नमस्ते, मैं Astro Guruma Dr Jyoti Joshi आप सभी ज्योतिष प्रेमी एवं अध्ययनकर्ताओं का हार्दिक स्वागत करती हूँ। जैसा कि हम जानते हैं, हम हमेशा सामाजिक और राजनीतिक क्षेत्र में आउट ऑफ बॉक्स और प्रेरक कार्य करने वाले व्यक्तित्वों का उनकी पत्रिका के माध्यम से परिचय कराते हैं। आज हम राष्ट्रीय स्तर पर काम करने वाली ऐसी ही एक महिला राजनेता की जन्म कुंडली के माध्यम से परिचय करने वाले हैं। राजनीति की आघाड़ी की नेता और मंत्री है, जिनका करियर एक अभिनेत्री के रूप में शुरू हुआ था और एक राजनेता के रूप में स्थापित हुआ है। वो अभिनेत्री है स्मृति जी ईरानी। क्योंकि सास भी कभी बहू थी, इस टीवी सीरियल के माध्यम से घर घर पहुंचने के बाद स्मृति जी ईरानी ने 2023 में भारतीय जनता पार्टी में प्रवेश किया था। 2004 के लोकसभा चुनाव में उन्होंने कांग्रेस नेता कपिल सिब्बल जी के खिलाफ दिल्ली के चांदनी चौक निर्वाचन क्षेत्र से चुनाव लड़ा था। उसके बाद वह सीधे कांग्रेस और गांधी परिवार के गढ़ उत्तर प्रदेश के अमेठी निर्वाचन क्षेत्र में गई। 2014 में उन्होंने इस निर्वाचन क्षेत्र से राहुल गांधी के खिलाफ चुनाव लड़ा था। दूसरी बार लगातार हारी भी थी। उनकी लड़ाई बड़े नेताओं से थी, तो स्वाभाविक रूप से उनके लिए आसानी से सफलता पाना मुश्किल था। हालांकि उन्होंने BJP की कुछ सीटों को जिताने के लिए स्टार प्रचारक के रूप में काम किया था। उन्हें उसका पुरस्कार नरेंद्र जी मोदी और पार्टी ने दिया। वह पुरस्कार यानी राज्यसभा सांसद और बाद में केंद्रीय कैबिनेट का पद है। इस मंत्री पद और सत्ता का पूरा लाभ उठाते हुए उन्होंने राहुल गांधी के निर्वाचन क्षेत्र अमेठी पर फिर से ध्यान केंद्रित किया और 2019 के चुनाव में राहुल गांधी को हराकर इतिहास रचा। मंत्री हो या सांसद, स्मृति ईरानी इस लोकसभा सदन में और सदन के बाहर हमेशा चर्चा में रहती है। जो हाल ही में शांत रहने वाली स्मृति ईरानी जी की पत्रिका क्या कहती है, ये बात हम 2024 के चुनाव को ध्यान में रखते हुए अध्ययन करने वाले हैं। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहें। Astro Guruma Dr Jyoti Joshi इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें। स्मृति जी ईरानी का जन्म 23 मार्च 1976 को नई दिल्ली में हुआ था। उनकी धनु राशि की पत्रिका है। धनु राशि यानी गुरु महाराज की मूल त्रिकोण राशि है।
धनु राशि की कुछ महत्वपूर्ण विशेषताएं यानी यह टारगेट ओरिएंटेड राशि के रूप में जानी जाती है। ये लोग पूरी तरह से एक विशिष्ट लक्ष्य या कार्य पर केंद्रित होते हैं। धनु राशि के चिन्ह को देखें तो आधा घोड़ा और आधा मनुष्य। मनुष्य ने धनुष्य का तीर खींचा हुआ है, लेकिन वह तीर नहीं छोड़ता, उसका पूरा ध्यान केंद्र पर होता है और यही धनु राशि का मूल स्वभाव है। खास तौर पर जब हम स्मृति जी ईरानी की पत्रिका देखते हैं तब गुरु पंचम भाव में चंद्रमा और गुरु का नव पंचम योग है। यह योग बड़ा ही शुभ माना जाता है। इसके अलावा शुक्र वर्गोत्तम है। शुक्र की महादशा इनके लिए निश्चित रूप से सफलता और प्रगति की रहेगी। शुक्र कला क्षेत्र का कारक है। ईरानी जी की पत्रिका अनुसार उन्हें टीवी सीरीज में बड़ी सफलता, पैसा, प्रसिद्धि सब कुछ मिला, क्योंकि शुक्र इनकी कुंडली में वायु तत्व के बुद्धिमान कुंभ राशि में है, विशेषकर वर्गोत्तम है। शुक्र का चंद्रमा के साथ लाभ योग है, गुरु के साथ लाभ योग है, मंगल के साथ नवपंचम योग है। तो कुल मिलाकर शुक्र बड़ा मजबूत स्थिति में है। अगर आप स्मृति जी ईरानी की पत्रिका का अध्ययन करेंगे तो आपको कई चीजें पहली नजर में समझ में आएगी। ईरानी जी की पत्रिका में कई महत्वपूर्ण योग यानी नवपंचम और लाभ योग है। पत्रिका पावरफुल है। किसी भी प्रकार के अन्याय को आसानी से सहन करने की प्रवृत्ति नहीं है। एक बार जब कोई लक्ष्य या ध्येय निर्धारित हो जाता है तो उनका पूरा ध्यान उस कार्य पर होता है। काम के प्रति समर्पित रहने वाले व्यक्ति के रूप में हम इस पत्रिका को देख सकते हैं। कुल मिलाकर पत्रिका कई मायनों में पावरफुल है। अभी हम जो अध्ययन करेंगे वह 2024 के चुनाव को सामने रखकर करेंगे। वैदिक शास्त्र के अनुसार इसका कुछ अंश हमने देखा है। इस पत्रिका की दशांश पत्रिका को देखें तो 2028 में एक बड़ा पद जिसे हम सामाजिक मान्यता कह सकते हैं या राजनीतिक रूप से भी प्रतिष्ठा या सम्मान का पद इस पत्रिका के लिए मिलने की संभावना देखी जा सकती है। आज का हमारा अध्ययन 2024 का चुनाव है और हम अष्टक वर्ग के माध्यम से पत्रिका का अध्ययन कर इसका विश्लेषण करने वाले हैं। अष्टक वर्ग के माध्यम से इस पत्रिका को 2024 के चुनाव में क्या फल मिलेगा यह देखने वाले हैं।
सर्व ज्योतिषप्रेमी आणि अभ्यासकांसाठी एक परिपूर्ण ज्योतिष बनण्याची सुवर्ण संधी चालून आली आहे. ज्योतिष महासंमेलन दिनांक अकरा आणि बारा जून दोन हजार तेवीस रोजी पुण्यातल्या पावनभूमीत हॉटेल प्रेसिडेंट प्रभात रोड इथे हे महाअधिवेशन होत आहे. या अधिवेशनात सहभागी होण्यासाठी आपल्याला आधी नाव नोंदणी करावी लागेल. त्यासाठी शुल्क आहे केवळ अठराशे रुपये. अनुक्रमे एक्केचाळीसशे आणि पंचवीसशे रुपये शुल्क असेल. अशा सदस्यांचा होईल मान्यवरांच्या हस्ते शाल, श्रीफळ आणि स्मृतिचिन्ह देऊन सन्मान. सर्वांसाठी असेल चहा, नाश्ता, भोजन, हाय टी. मग उशीर कशाला? Nine eight five double zero nine eight six double eight या नंबरवर फोन पे, जी पे करून आपली नोंदणी निश्चित करा आणि महाअधिवेशनात सहभागी व्हा. नोंदणीसाठी पुन्हा एकदा नंबर सांगते, nine eight five double zero nine eight six double eight. अधिक माहिती तुम्हाला डिस्क्रिप्शन बॉक्समध्ये उपलब्ध असेल. ग्रहों के राजा रवि स्मृति जी ईरानी की मूल पत्रिका में मीन राशि में है। चुनाव काल का समय देखें तो यह मेष और वृषभ राशि में रहने वाले हैं, यानी पंद्रह तारीख तक मेष और पंद्रह मई के बाद वृषभ राशि से रवि का भ्रमण रहेगा। खास बात यह है कि इन तीनों स्थान में रवि ने इन्हें चार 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 ऐसे समान बिंदु दिए हैं। यह एक महत्वपूर्ण बात कही जा सकती है। रवि का अर्थ सत्ता, अधिकार, पद होता है और जब हम इस दृष्टि से पत्रिका के बारे में सोचते हैं तो कहीं न कहीं 2024 में उन्हें सत्ता प्राप्त होते हुए दिखाई देती है। इसके बाद आने वाला ग्रह अर्थात चंद्रमा। चंद्र ग्रह उनकी मूल कुंडली में धनु राशि में है। वही धनु राशि ने चंद्रमा को उत्तम रूप से पांच बिंदु दिए हैं। हम चंद्रमा का गोचर चुनाव और परिणाम की तारीखों के बाद देखेंगे। इसके बाद मंगल ग्रह आता है। मंगल इनकी मूल पत्रिका में मिथुन राशि में है, जहां केवल दो बिंदु प्राप्त है। चुनाव का समय काल देखें तो मई 2024 में मंगल का गोचर मीन राशि से रहेगा, जहां मजबूत चार बिंदु है। मंगल यानी सेनापति या सहयोगियों से मिलने वाला समर्थन। चुनाव प्रचार प्रसार व्यवस्था के सभी पहलुओं पर गौर करें तो मंगल का विशेष महत्व बढ़ जाता है। मंगल के बाद बुध ग्रह आता है। बुध मीन राशि में स्थित है, जहां छह मजबूत अंक है, जो उन्हें प्रभावशाली वक्ता बनाता है। वह भाजपा की प्रवक्ता है। सही समय पर सही ढंग से बात करना उनकी योग्यता है। यह योग्यता उन्हें बुध ग्रह द्वारा प्रदान की गई है।
गोचर से देखें तो चुनाव काल में बुध ग्रह का गोचर मीन राशि में होगा और वहाँ सात बिंदु उनकी भाषण कला को विकसित करने वाले हैं। जब कोई नेता अच्छा भाषण देता है तो उसके चुनाव जीत जाने की संभावना बढ़ जाती है। यह कला स्मृति जी की उस समय उच्च स्तर पर होगी। हम अगले ग्रह का विश्लेषण करने वाले हैं, लेकिन अगर आप इस चैनल पर नए हैं या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने करीबी दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर करें। बुध के बाद गुरु ग्रह आता है। गुरु ईरानी जी की मूल कुंडली में मेष राशि में है, जहां उन्होंने छह बिंदु दिए हैं। यहाँ एक महत्वपूर्ण बात है कि बुध का अर्थ प्राथमिक बुद्धिमानी और गुरु का अर्थ होता है ज्ञान। बुध और गुरु दोनों ही उनकी मूल कुंडली में मजबूत है, जो उन्हें बुद्धिमानी और ज्ञान दोनों प्रदान करते हैं। गोचर से आने वाले वृषभ राशि के गुरु महाराज ने चुनाव के समय थोड़े कम बिंदु दिए हैं, लेकिन मूल पत्रिका में प्रबल गुरु का गोचर से कम समर्थन मिलेगा, यह बात हमें ध्यान में रखनी होगी।
ज्योतिष का अध्ययन तथा शास्त्र की शास्त्रीय तरीके से पढ़ाई करने के लिए मेरी दो किताबें प्रकाशित हो चुकी है, उनका अवश्य लाभ लीजिए।
गुरु के बाद आने वाला ग्रह शुक्र है। शुक्र ग्रह उनकी मूल पत्रिका में शनि की राशि में है और सात यह मजबूत बिंदु दिए हैं। किसी ग्रह ने किसी स्थान को आठ में से सात बिंदु देना यानी लगभग पचासी प्रतिशत अंक देना ऐसा होता है, तो उन्हें शुक्र का भरपूर सहयोग मिलेगा। महिलाएं उन्हें भारी संख्या में वोट देगी। चुनाव में कलाकारों से उन्हें समर्थन मिलेगा। उन्हें इसमें काफ़ी सफलता मिलती हुई नजर आती है। और जब हम गोचर की सोचें तो मई 2024 में शुक्र का गोचर मेष राशि से शुरू होगा और वहाँ मजबूत पाँच बिंदु है। कुल मिलाकर स्थिति अच्छी रहेगी। शुक्र के बाद अगला महत्वपूर्ण ग्रह शनि है, जो अपनी मूल कुंडली में कर्क राशि में है। वहाँ केवल एक बिंदु है और अभी शनि का गोचर कुंभ राशि से शुरू है, जहाँ तीन बिंदु प्राप्त है, तो इसे हम प्रोग्रेसिव स्टेप कह सकते हैं। शनि का सहयोग इन्हें अधिक मिलेगा। हालांकि कुल मिलाकर संघर्ष दिखाई देता है, अपितु सफलता शत प्रतिशत मिलेगी। प्रगति होते दिखाई देती है। अगर हम पत्रिका की जांच करें तो 2023 की तुलना में 2024 की स्थिति काफ़ी बेहतर रहेगी। पत्रिका के अनुसार अचानक कोई बड़ा पद मिलने या भाग्योदय होने के योग 2028 में बनते दिखाई देते हैं। अचानक पत्रिका आकार लेती है, कुछ होता है। 2028 में उन्हें ऐसा सम्मान मिलता दिखाई देगा। यह एक अच्छी पत्रिका है, ऐसा हम संक्षेप में कह सकते हैं। मूल पत्रिका में राजयोग है, सफल जीवन है, प्रगति होते नजर आती है। कुल मिलाकर इस पत्रिका की प्रगति शांति से चलने वाली है। ऐसे ही अलग अंदाज के व्यक्ति और उनके अलग-अलग अंदाज की पत्रिका के अध्ययन के साथ आएंगे, फिर मिलेंगे। धन्यवाद। शुभम भवतु। जय ज्योतिष।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।